अच्छा, तो स्टार्ट करते हैं नया गेम, इस्तानबुल बाज़ार। देखते हैं कौन है अपोनेंट। ये जो स्टार करके एक बंदा है, मेरे जितने ही स्टार्स है इसके पास। ओहो, ब्रेक भाई के पास चला गया है। देखते हैं किस तरह से खेलता है। क्या बात है, धीरा ब्रेक, <clears throat> फिर भी सफलता एक कॉइन पॉट करने में। हम्म इसने हमारे तीन कॉइन्स ओपन किए। मैं खोलने की कोशिश करता हूँ पूरा बोर्ड कट करके। शाबाश, फिर से दो कॉइन एटलीस्ट पूरे ओपन है। ये पॉट करते हैं, उसके बाद हम कोशिश करते हैं बोर्ड फिर से खोलने की। थोड़ा एंगल लेके जोर से मारेंगे। बढ़िया, अभी कोई दिख तो नहीं रही है। अभी हम डबल की कोशिश करते हैं, उसमें नाकामयाब रहे। हमने उसे चांस दे दिया है बोर्ड फिनिश करने का। बड़े ही धीरे धीरे से खेल रहा है बंदा। बढ़िया बढ़िया शॉट। अब ये क्या करेगा, गहरी सोच में। नहीं, ये गलत शॉट है। ये ये गलत शॉट है। इसने हमें चांस दे दिया है फिनिश करने का। देखते हैं। ये हमने पॉट की, अभी क्वीन के ऊपर की हम पॉट करेंगे, थोड़ा तेज मारेंगे। और ये अभी हम डबल लेंगे, उसके कॉइन से अपनी वाइट पॉट करेंगे। ये हो गई पॉट। बढ़िया, अब हम क्वीन से वाइट को मारने की कोशिश करेंगे। अब हम क्वीन को फिर से लेंगे, थोड़ा कट करेंगे, कटने पड़ेगी थोड़ी। बढ़िया, अब एक नया शॉट ट्राई करते हैं। जो राइट साइड पे वाइट है उसे हम एंगल लेके पॉट करने की कोशिश करेंगे। नहीं, हम फर्स्ट ऊपर की कॉट करेंगे। बढ़िया, अब हम इसे ट्राई करते हैं। इसे फ़िलहाल तो गेम सेफ है, हम ये जीत जाएंगे क्योंकि उसकी है पांच कॉइन्स। ओह, थोड़ा सा मिस। देखते हैं क्या वो फिनिश कर पाता है। हमने जो मौका दिया है क्या वो उठा पाता है। ये सही शॉट है या नहीं, मुझे थोड़ा डाउटफुल लग रहा है।
और इसने हमें चांस दे दिया है गेम फिनिश करने का। Thank you जिस्तार, बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम दूसरा गेम की ओर बढ़ेंगे। बढ़िया, एक चेस्ट भी हमें मिला है। हम फिर से ये एडवर्टाइज बीच में आते हैं, जस्ट क्लोज करेंगे। अब हम फिर से इस्तानबुल बाज़ार में ही एक नया अपोनेंट ढूंढेंगे। देखते हैं हमारे जितने स्टार्स है ये ओपोनेंट के, क्या बात है, इस बार ब्रेक हमें मिला है। Let's see कुछ कर पाते हैं या नहीं हम। ये इनिशियल स्मॉल एकदम सेफ ब्रेक किया, किसी को मौका नहीं देते हुए। और ये इसने दो ब्लैक कॉइन्स ओपन की है। हम थोड़ा क्रॉस करेंगे। ओह, ये तो फाउल हो गया, कोई बात नहीं, अभी तो स्टार्ट है गेम का। बढ़िया, ये फर्स्ट हम हैंड पॉकेट नहीं, ऊपर की एक धीरे से लेंगे। बढ़िया, अब हम <clears throat> hand pocket से कोशिश करेंगे बोर्ड खोलने की। ओह, ये बहुत ही बकवास शॉट मारा है। हमने पूरा बोर्ड ओपन कर दिया है ताकि वो फिनिश कर पाए। क्या वो फ़ायदा उठाता है? लग तो रहा है फ़ायदा उठाएंगे, क्योंकि एक शॉट में दो दो कॉइन स्पॉट कर रहे हैं। बढ़िया, शायद इनकी नज़र क्वीन पर थी, बट सही निर्णय। अब देखते हैं क्या करते हैं ये। अब दो, ओ ये कुछ ज़्यादा ही चालाक बन रहा है, हमें भी थोड़ी चालाकी दिखानी पड़ेगी अभी। चलो अभी वो पॉट करते हैं। वो वाइट अपनी तरफ ले ली। अब फिर से वो वाइट पॉट करेंगे, थोड़ा ज़्यादा काटना पड़ेगा। बढ़िया, ताकि उसकी हम अनसेफ कर पाए, थोड़ा डिफ़िकल्ट कर पाए अनसेफ की जगह पर। अब हम ये ज़ोर से मारेंगे, कोशिश करेंगे कि स्ट्राइकर कुछ हरकत करे, बट नहीं, स्ट्राइकर ने कुछ भी हरकत नहीं की। ये सिंपल पीस ले लेंगे। अब हम थर्ड को ले लेंगे, कोशिश करेंगे। ओह, ये ठीक है, मतलब इतना भी बुरा शॉट नहीं है। उसकी एक ब्लैक अभी भी फंसी हुई है और इसने हमें फिर से मौका दिया है। अब हम करेंगे ब्लैक ये फर्स्ट हम ले लेंगे वाइट। ओह, ये तो सिंपल सी पॉट हम नहीं कर पाए। ये गेम जीतने का कोई अधिकार नहीं है हमें, अगर ये मैं ऐसे खेल रहा हूँ तो। ये गेम सिर्फ मैं अभी उसी वक्त जीत सकता हूँ अगर ये बंदा मुझसे भी ख़राब खेले। <laughs> लग तो नहीं रहा ये खेल रहा है, ये अच्छा ही खेल रहा है। बढ़िया। ओ, इतना तेज़ मारने की ज़रूरत नहीं थी, बट कोई बात नहीं, फिर भी ये पॉट कर सकता है, एंगल तो है। शायद ये नया है। ये हम क्वीन लेने की कोशिश, बट ये नाकामयाब कोशिश क्वीन लेने की। ये क्वीन ले रहा है बंदा, बढ़िया। क्वीन के पीछे ये पहले भी था, देखते हैं ये कुछ कर पाता है या नहीं। हम्म ये गलत शॉट खेला है और इसने अभी हमें चांस दे दिया है फिनिश करने का। इस वक्त हम धीरे से मारेंगे ताकि डबल ड्यू ना हो। बस एकदम टुचुक वाला शॉट। अब इसे धीरे धीरे पॉट करेंगे हम। अब उसके बाद हम <clears throat> queen ले लेंगे। क्वीन धीरे से, ज़्यादा तेज़ नहीं, बढ़िया। अब ये वाइट को हम लेफ्ट वाले पॉकेट में कट करेंगे, थोड़ा तेज़ मारेंगे ताकि वो ब्लैक भी हट जाए रास्ते से। ओ, हमने उसकी पॉट कर दी, कोई बात नहीं। और ये है स्ट्रेट पॉट। तो जैसे कि मैंने कहा था, ये गेम अगर हमें जीतना है तो सामने वाला हमसे बुरा खेले, और thank you बोलना चाहूँगा उसे मैं। अब चलते हैं नेक्स्ट गेम की ओर। हमें एक सिल्वर चेस्ट मिला है, बढ़िया। अब जाएंगे हम दुबई। हम जा करके कोई बंदा है बंदी है कुछ आइडिया नहीं, बट कोई बात नहीं, ब्रेक उसकी तरफ है। मेरा अभी तक लक ही चल नहीं रहा। दुबई वाले, इसके पहले वाले भी गेम में हार चुका हूँ। दुबई में थोड़ा मुझे क्या पता क्या होता है, कॉन्फिडेंस नहीं चलता। देखते हैं, बंदे बंदा पॉट किया ही जा रहा है एकदम धड़म धड़म। अभी तक तो तीन पॉट कर चुका है सक्सेसफुली। अभी ये चौथा मुझे लग रहा है सेफ खेलेगा, जिस तरह कि मैंने कहा था सेफ खेला उसने, बट साथ ही में उसने हमारे दो कॉइन्स ओपन कर दिए, तो उसे फर्स्ट हम पॉट करते हैं। उसके बाद बढ़िया ये वाला भी पॉट करेंगे। अब हम ये थोड़ा सा सेफ खेलेंगे, इसे थोड़ा सा ज़्यादा ही तेज़ हो गया ये, बट कोई बात नहीं।
वो कट कर रहा है, उसने अच्छा शॉट खेला है। अब उसे फिर से मौका है शॉट खेलने का। डबल, बट तेज़ खेलना चाहता चाहिए था उसने, बट कोई बात नहीं, हमें उसने मौका दे दिया है। अब हम धीरे धीरे पॉट करते हैं जो जो ओपन पीसेस है। तो ये गई, अभी उसके बाजू वाली हम ले लेंगे धीरे से। उसके बाद उसकी वाइट वाली भी लेंगे। मैं यहाँ पर इसे एंगल से मार सकता था ताकि बोर्ड खुले, बट दुबई जैसे कि मैंने कहा थोड़ा अनलकी है मेरे लिए, तो देखते हैं क्या होता है। बढ़िया, हमें मौका तो दिया है, बट अभी थोड़ा करें हम उसकी थोड़ी टफ करते हैं। जब तक मैंने देखा है मतलब लोग रिबॉन्ड में इतने माहिर नहीं होते, बट हमजा बढ़िया रिबॉन्ड खेला है। और इसकी दो पीसेस अभी भी अटकी हुई है। ये चाहे तो काट सकता है, बट ये गलत शॉट खेल रहा है मेरे हिसाब से। क्वीन अभी भी अटकी हुई है। उसने जो थंब वाली पीस है उसे ज़ोर से मार के उसे ओपन करना चाहिए, बट ये धीरे मार के उसने गलत शॉट खेला है मेरे हिसाब से। देखते हैं क्या करता है। अब हम ये ओपन करने की कोशिश करेंगे, बट देखते हैं होता है कि नहीं। थोड़ा ज़ोर से मारेंगे। ओह, ये तो बेसिक शॉट ही गड़बड़ गया, बट कोई बात नहीं, अभी भी कुछ इतना हाथ से गया नहीं है गेम। होप करूँगा कि ये एटलीस्ट दुबई में ये गेम मैं जीतूँ। हाँ, ये कुछ अलग ही स्ट्रेटजी अपना रहा है हमजा। देखते हैं, हम भी तो खेलेंगे। ये हमजा देखते हैं। हाँ, ये भी उसी तरह से खेल रहा है हमारी तरह। देखते हैं कितनी देर तक चलता है ये। हम्म ये कुछ ज़्यादा ही चल रहा है। चलो मैं अभी बोर हो गया हूँ, एक बार ट्राई करते हैं कुछ अलग। ओह, ये गलत शॉट बैठ गया और ये पूरा का पूरा मैच हमजा के हाथों में। अगर यहाँ से हमजा को, ओह, हमजा ने हमें मौका दे दिया है और इस बार हमने दुबई पर फतेह हासिल कर दी है। Thank you Hamza, कुछ ज़्यादा ही ग्रांटेड ले लिया मुझे। Thank you, bye bye. अब बढ़ते हैं तीसरे चौथे गेम की तरफ, और फिर से एक बार हम ट्राई करेंगे अपना लक दुबई में। देखते हैं इस बार कौन आता है। भाई साहब हमजा फिर से, मुझे लग रहा है हमजा इस बार बदला लेकर ही रहेगा। इस बार हमारा ब्रेक है। मुझे थोड़ी गट फीलिंग आ रही है इस बार कि ये गेम शायद हमजा के फेवर में जाए, क्योंकि जिस तरह से हमजा फिर से आया है दोबारा, रैंडम पिक होके भी हमजा ही वापस आया है, तो कुछ डाउटफुल लग रहा है। जिस तरह से बोर्ड खुल चुका है अभी, चांसेस हमजा के जीतने के ज़्यादा है। देखते हैं, ये धीरे धीरे करके पॉट कर रहा है। ये भी एक और एक, भाई साहब सिर्फ चार पीसेस रह गए और सिर्फ तीन। ये पूरी जीत की तरफ बढ़ते हुए भाई साहब सिर्फ दो। क्वीन थोड़ी सी टफ है, बट मुझे लग रहा है कि ये कुछ इसने मौका तो दे दिया है फिनिश करने का। क्या फर्स्ट हम धीरे धीरे करके और जो जो ओपन पीसेस है सब ले लेंगे। फर्स्ट थंब वाले ले लेंगे, उसके बाद जो स्ट्रेट पीसेस है वो ज़्यादा तेज़ नहीं, धीरे धीरे, बढ़िया। उसके बाद जो स्ट्रेट पीसेस है तीनों भी ले लेंगे, वो ये भी ले लिया। अभी उसके बाजू वाला भी पीस ले लेंगे हमें। बढ़िया। अभी इसके बाद हम वो पीस ले लेंगे। ये सारे पीसेस मतलब हम जाने, मुझे लग रहा है कि थोड़ी जल्दबाजी करके पूरा बोर्ड ही खोल दिया और इसका हमें फ़ायदा उठाना ही पड़ेगा अभी। और जिस तरह की देख रहे हैं आप, ये गई, अब बची है क्वीन। क्वीन सिंपल है, इसे हम कट करके ले लेंगे। ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट शॉट होता है, जजमेंट आना ज़रूरी है। और जैसे कि आप देख रहे हैं थोड़ा मैं तेज़ मार रहा हूँ और लकीली हम फिर से जीत गए। Thank you Hamza. Hamza Dubai में हमारा साथ दिया हमजा ने, thank you very much. ये फिर से हम एक बार ट्राई करेंगे दुबई। मतलब अभी हमारे पास जैसे कि आप देख सकते हैं बयालीस हज़ार कॉइन्स हैं।
देखते हैं अब कोई आया है एमडी। एमडी भाई साहब, ये कोई कंपनी का एमडी तो नहीं। देखते हैं किस तरह से खेलता है। ऐसे डबल शॉट खेल रहा है धीरे धीरे, स्ट्राइकर तो बहुत बढ़िया है एमडी का। तीन पीसेस स्पॉट कर दी है। अभी शायद ये बोर्ड खोलने की कोशिश, और इसने बोर्ड खोल दिया है। हम धीरे धीरे एक एक पीसेस खत्म करेंगे अपने। फर्स्ट ये ले लिया, अभी उसके बाजू वाला भी ले लेंगे हम, और धीरे से खेलेंगे, ज़्यादा तेज़ नहीं। मतलब इनिशियली मैंने जब स्टार्ट किया था तब मैं बहुत तेज़ खेलता था, बट बाद में मुझे रियलाइज़ हुआ कि धीरे खेलने से ड्यू जाने के चांसेस बहुत कम होते हैं। इसे काटेंगे थोड़ा, बढ़िया। अब ये स्ट्रेट पीसेस ले लेंगे इस तरह से। अभी हम इसे डबल ले लेंगे, थोड़ा ज़्यादा का एंगल से काटना पड़ेगा। बढ़िया, जिससे कि आप देख सकते हैं वो सामने वाली वाइट को हम कट करेंगे। ये थोड़ा सा तेज़ हो गया शॉट। अब हम क्वीन के पीछे पड़ेंगे। क्वीन, गलत शॉट। ये हमने एमडी भाई साहब को पूरा का पूरा मौका दे दिया है, और ये एमडी भाई साहब कुछ अलग ही अपने ताव में खेल रहे हैं। मुझे लग रहा है कि एमडी को उनकी जीत दिख गई है। हालांकि मुझे सिर्फ एक पीस उनकी डिफ़िकल्ट लग रही है जो वाइट से सट के है, बाकी के तो वो इजीली काट पाएंगे। और मुझे लग रहा है इन्होंने ये थोड़ी सी गलती कर दी, बट इससे हमारी बढ़ गई दिक्कतें। एक वाइट हमारी बढ़ गई है, अटक गई है। एक अलग शॉट ट्राई करते हैं, जो बोलते हैं ना मुन्ना भाई शॉट वाला ट्राई करते हैं। शायद ये मैं सीख रहा हूँ, तो देखते हैं। ओ, ये गलत शॉट, और इसी वजह से ये गेम मुझे लग रहा है कि हमारे हाथों से जाता हुआ, और एमडी भाई साहब को मुबारकबाद देते हुए। अगर एमडी भाई साहब यहाँ से नहीं जीतते तो फिर मुझे लगता है कि ये उनका क्या बोलते हैं बदनसीबी। और उन्होंने गेम जीत लिया है। चलो बाय बाय, thank you.